आज जो हमारे नौजवान बैठे हैं, जो जमीन पर बैठे हैं वो बैठे हैं, जो बल्लियों पर चढ़कर बैठे हैं वो इसलिए बैठे हैं क्योंकि उनके मन में उत्साह है। और ये बात बिल्कुल सही है, हेमाराम जी ने कहा, शेखावत साहब ने कहा, काजी साहब जब यहाँ पहली बार आए थे प्रभारी बनकर, उस समय हम विपक्ष में थे, कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष उस समय मैं था। मुझे कहते हुए बहुत फक्र होता है साथियों कि शेखावटी की इस जमीन ने, इस धरती ने कांग्रेस का दामन इतनी जोर से पकड़ा कि लगभग सभी सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीती थी और ये आप लोगों के आशीर्वाद से मुमकिन हो सका था। आज दोबारा चंद दिनों के बाद विधानसभा के चुनाव की घोषणा हो जाएगी। पांच राज्यों में चुनाव में होने वाले हैं, तेलंगाना में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, मिजोरम में और राजस्थान के अंदर। पिछले तीन दशकों में जब जब सरकार बनी है तो दूसरी पार्टी की सरकार आ जाती है। पांच साल सरकार भाजपा की, पांच साल सरकार कांग्रेस की। उसमें बदलाव लाने के लिए हम सबको मिलकर मेहनत करनी पड़ेगी। आज मुझे इतनी खुशी है, जब शेखावत साहब कुछ समय पहले बीमार पड़ गए थे, मैं अस्पताल में उनको देखने जाता था और सचमुच उस पीड़ा से वो गुजरे हैं, उन बीमारियों का सामना किया। कई बार डॉक्टर भी मुझे कहा करते थे कि इस उम्र में इतनी बड़ी बीमारी जब हो जाए व्यक्ति को तो दवाई भी काम करती है, दुआ भी काम करती है, लेकिन ये श्री माधोपुर जो शेखावत साहब की पहचान से आज ये माधोपुर जाना जाता है, आप लोगों के आशीर्वाद से आज हमारे बीच में आप खड़े हैं। मैं आप लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने पिछले चालीस पैंतालीस सालों में ना सिर्फ वोट दिया है, समर्थन दिया है, लेकिन दिल से दुआ दी है जो अस्पताल से जूझ कर आज हमारे बीच में शेखावत साहब खड़े हैं। हमारे संस्कार, हमारी संस्कृति, हमारी परवरिश ऐसे माहौल में हुई है जहां अपने से बड़ों का, बुजुर्गों का मान सम्मान कर कर मन को तृप्ति मिलती है। और सच में किसी से दो मीठे बोल बोल लो, किसी को प्यार से बात कर लो, मान सम्मान दे दो, तो जेब से कोई खर्च नहीं होता, जबान घिसती नहीं है। प्यार से बात करना। माहौल आजकल राजनीति ऐसी हो गई है, टकराव की राजनीति, नफरत की राजनीति, आरोप प्रत्यारोप की राजनीति, गाली गलौज की राजनीति, ऐसी राजनीति से परहेज करना चाहिए। आने वाले बच्चे बच्चियां हम लोगों को देखते हैं, हमारे भाषणों को सुनते हैं। मैं नहीं चाहता हूं कि आने वाली पीढ़ी को लगे कि कैसे नेताओं को चुनकर हम लोगों ने भेजा है। उतार चढ़ाव आते हैं, समय अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, लेकिन आचरण में, व्यवहार में, बोलचाल में, भाईचारे में, प्यार में, मोहब्बत में, संस्कारों में, इसमें कभी कमी नहीं आनी चाहिए। और मैं जब अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी का था, वसुंधरा राजे जी यहाँ मुख्यमंत्री थी, एक सौ तिरसठ विधायक थे, उनका राज चलता था, लेकिन हमने विपक्ष में चाहे पानी हो, चाहे सिंचाई हो, चाहे किसान हो, चाहे नौजवान हो, चाहे महिला हो, हर मुद्दे पर सरकार ने अगर कहीं गलती करी तो हमने उनको सचेत किया। और मुझे खुशी इस बात की है, जब उनका तानाशाही राज यहां चलता था वसुंधरा जी का, तो कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष होने के नाते हम संख्या बल बहुत ही बहुत कम थी, जैसा हेमाराम जी बता रहे थे, हम सिर्फ इक्कीस विधायक जीत कर आए थे। इक्कीस विधायकों का हमारा संख्या बल था, लेकिन सड़कों पर कांग्रेस मौजूद रही। उस कारण से आपके सहयोग के साथ हम लोग सरकार बनाने में कामयाब हुए दो हज़ार अठारह के अंदर। अब दोबारा वो समय आ गया, आप लोग अपने मत का प्रयोग करो। और जैसा मन से बार बार कहा जा रहा है, कांग्रेस पार्टी बहुत सोच समझकर यहां से टिकट देगी और जो टिकट कांग्रेस पार्टी देगी उस टिकट पर आप मोहर लगाकर हमारे हाथों को मजबूत करो। आदरणीय दीपेंद्र सिंह जी ने बहुत लंबे समय से मुझे सानिध्य दिया है, हमारा साथ दिया है, और कांग्रेस पार्टी को मजबूती देने से, हम लोगों को मजबूती देने से मैं समझता हूं क्षेत्र का विकास भी होगा। आप लोगों से मैं इतना कहना चाहता हूं, आज जो जोश आप में दिखा है, अब पीछे नहीं हटना, हर मोर्चे पर हर चुनौती का सामना करना है। और डंके की चोट पे जो आज तक यहां जीत कांग्रेस नहीं हुई, उससे ज्यादा बड़ी जीत कांग्रेस पार्टी की आप लोगों को करानी है। ये तालियों से मैं मानने वाला नहीं। अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो जितने लोग यहां मौजूद हैं सब लोग दोनों हाथ खड़े कर कर मुझे आश्वासन दे जाओ कि माधोपुर की जमीन से कांग्रेस पार्टी जीतेगी। मेरे साथ जोरदार नारा देना, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी।